आदेज जय श्रीवोली सभी को आशा करता हूं महादेव रूद्रिकर पाप सब्र पर बनी रहे। करने की छमता वो खोले लगता है जिसके वज़े से क्या होता हूं अपना मांसिक संतुलन खो बैठता है और घर में एक तरीके से पागल बोशित कर दिया जाता है और जबकि काबिलियत उसके अंदर होती है पर व्यक्ति पकड़ा नहीं पाता है और यह तंत्र भी व्यक्ति न पर कि हो या आपके मस्तिक पर यह कंदे पर या छाती पर यह नाभी के नीचे टांगों पर किसी भी प्रकार से उससे आपको रहती है तो केवल मैं आज आप लोगों को एक ऐसा सठीक मंतर दूंगा जिसके उचारल मात्र से सरी सुना दोस्तों आपने मात्र उचारल मात्र से आप उसी तंत्र को उसी तांत्रिक के ऊपर डबल गती से उसी के ऊपर पलटवार कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों अगर आप अध्यात में हैं और आप भी अच्छे सादक हैं तो आपको पता होना चाहिए कि सिद्धी सादना के साथ साथ हम लोगों के पास और अच्छे सादकों के पास जो होता है कि अस्तर भी होते हैं कई तरह के टेक्नीक भी होती है तो उसमें से एक टेक्नीक होती है तंत्र को अगर आप तंत्रिक हैं, अगर आप अच्छे सादक हैं, अच्छे जानकार है, तो आपको तंत्र पलटना भी आना चाहिए कि सामने वाला वक्ति जिस समय आपके उपर तंत्र करता है और मौके पर आप उस समय कोई चीज उस अवस्था में नहीं है जिसके वजे से कि आप दोस्तों बात करते हैं उस मंत्र के विश्य पे दोस्तों शाबर मंत्र है और शाबर मंत्र की खास बात आप जानते ही हैं कि 108 बार यानि कि एक माला जाब कर लेने से आम अवस्या पे या ग्रहण पे या फिर आप होली दिवाली या किसी भी शुब आउसार पर आप जाब इसको कर सकते हैं एक माला जाब करना है और 1000 आहूतियां देना है ये दोनों में से आप एक चीज कर सकते हैं अगर आप जाब करना चाहें तो आप जाब कर सकते हैं अगर जाब करेंगे तो एक माला जाब करेंगे और 10 आहूति दे देंगे और उसमें ये मंत्र आपका सिध्ध हो जाएगा और सिध्ध करने ये बात चेटक कार करने लग जाएगा पर दोस्तो इस मंत्र को आप बेवजा यूज मत करना क्योंकि ये बेवजा यूज करने से इसकी जो पावर लेवल है जो छंता है वो कार करना कम कर देता है जिसके वज़े से माल लीजे कि जिस समय आप परिसीसी से गिरे हो उस तरीके की और उस समय आप इस चीज को प्रियोग करेंगे तो वो पूरी तरीके से काम नहीं कर पाएगा ठीक है तो ज़्यादा देर ना करते हुए मैं आप लोगों को मंतर बता देता हूं दोस्तों मंतर किस पकार से है ओम उल्टत नरसिंग पल्टत काया एही ले नरसिंग तो है बुलाया जो मोर नाम करत थो मरत परत भैरो चक्कर में उल्टी वेद उसी को लागे कार दुहाई बड़े वीर नरसिंग की दुहाई कामरूप गउख्या देवी की अश्ट बुजी देवी कालिका की दुवाई शिवसत गुरू के वन्दे पायो मंतर दुबारा से सुन लिजे दोस्तो ओम उल्टत नरसिंग पल्टत काया एहल नरसिंग तोहे बुलाया जो मोर नाम करत सो मरत परत भैरो चकर में उल्टी वेद उसी को लागे कार दोहाई बड़े वीर नरसिंग की दोहाई कामरू कामक्या देवी की दोहाई अश्ट बुजी देवी कालिका की दोहाई सिवसत गुरू के वन्दे पायो दोस्तों ये मंत्र था और ये मंत्र मान के चलिए कि आप लोग एक अजार आउती में सिद्ध कर लीजिए या फिर आप एक माला जाब करते हैं उसका और डेली रूटीन में अगर आप बैठते हैं पूजा में करते हैं और डेली आप एक बार ही इसका उचावा करते हैं या एक मिमेट के अंदर जाब हो जाएगा पर दोस्तों इसको अपने मौके पर काम लीजिएगा बेवजा इस पर यूज मत करिएगा कि पता लगा किसी को आपको लगा जरा सी दरत हुआ और आपने बमा दिया तो इससे क्या होगा इस मंत्र की जो उर्जा है वो छिन होती रहेग और मान लिजे जब जरूत पड़ेगी तो उस समय आपका कोई काम करने के योग नहीं रहेगा वो मंत्र तो इस चीज को मौके पर यूज करिएगा यूज कैसे करना है मैं यह आप लोगों को बता दिता हूँ यूज इस प्रकारत करना है कि जैसे मान के चलिए आपको लगत है जी स्ते प्रकार के वर प्रयों किया गया है नतर किया गया जितना बड़ा होगा उतनी जादा लौं यह आख से मुथी बांदनी है यह अपको पूरा इसा ही पूरी टरीके से और पल्टने कि से क्या होगा जैसे कि आप उसको मठ्र जांट करते मत्र कम्जकम को 25 बार 11 आपको 20 भार ऐसे आपको पढ़ना है तो उसी इसाफ से आप घंबना इस क्या होगा और जहां गमा लें तो बीच चवराहेपर जाकर या फिर को इस left वां सल ऑनाटा हो या चल रोट हो जाए है मान के चलिए नाली हो जाए है है फिपρके के फेक दीजिए और बोलिए कि जहां का तंत्र है वहीं पल्टे और बस काम सुरूँ उस तांत्रिक की बैंड बजना चालू हो जाएगी जब वो तंत्र उसके उपर पुरहां लगेगा जाकरके और वो तांत्रिक समझ भी नहीं पाएगा क्योंकि इसमें ऐसी एक खास बात है इस मंत्र के अंदर कि 31 चीज में समझ नहीं पाएगा कि उसके अपर मंत्र पलट चुका है और उसकी जो विद्या है मेरे उपर ही उल्टी काम कर रही है ठीक है तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा चैनल परना है तो चैनल को सब्सक्राइब जर चैनल की वाले आपीश